आज Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फ़ोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
दोस्तों, हमारे सामने प्रश्न दिया गया है कि समीकरण x वर्ग धन y वर्ग ऋण छः एक्स धन आठ वाई धन पचास बराबर शून्य एक वृत्त निरूपित करता है। कथन की सत्यता की जाँच करें, हमें कहा जा रहा है। यहाँ पे दोस्तों, जैसा कि हम जानते हैं, एक वृत्त के लिए व्यापक समीकरण हमारे पास क्या होता है? व्यापक समीकरण बराबर होता है x वर्ग धन y वर्ग धन दो जी एक्स धन दो एफ वाई धन सी बराबर शून्य, जहाँ केंद्र ऋण जी ऋण एफ तथा त्रिज्या करने में जी वर्ग धन एफ वर्ग ऋण सी के बराबर है। यहाँ से दोस्तों यदि हम बात करें तो वृत्त निरूपित होने या न होने के लिए हमारे पास कुछ शर्तें होती हैं। तो यहाँ हम देख सकते हैं आर बराबर हम यहाँ पे लिखे हैं करनी में जी वर्ग धन एफ वर्ग ऋण सी, और यहाँ पर वृत्त के त्रिज्या पर कि वृत्त का त्रिज्या वास्तविक है या काल्पनिक है, इस पर वृत्त का निरूपित होना निर्भर करता है। तो यहाँ से दोस्तों यदि हम शर्तों की बात करें तो यहाँ से हम देख सकते हैं करनी में जी वर्ग धन एफ वर्ग ऋण सी जो दिया है, तो इस मान को हम यहाँ पर लेके चलेंगे। तो यह यहाँ से हम लिख लेते हैं यदि यदि जी वर्ग धन एफ वर्ग ऋण सी बड़ा है शून्य से, या दूसरी स्थिति क्या हो जाएगी, जी वर्ग धन एफ वर्ग ऋण सी बराबर है शून्य के, और एक और स्थिति हो सकती है जी वर्ग एफ वर्ग ऋण सी छोटा है शून्य से। तो पहली स्थिति में देखें बड़ा है शून्य से अर्थात मान धनात्मक होगा, अर्थात आर का मान हमें क्या प्राप्त होगा, वास्तविक प्राप्त हो जाएगा। तो त्रिज्या का मान हमें क्या प्राप्त हो जाएगा, वास्तविक प्राप्त हो जाएगा। त्रिज्या यहाँ से आ जाएगी वास्तविक। तो इस स्थिति में यदि हम बात करें वृत्त की, तो यह भी एक वास्तविक वृत्त देगा, वास्तविक वक्र हमें दे देगा। बात करें यदि शून्य आ गया इसका मान, तो यहाँ से त्रिज्या भी शून्य आ जाएगा, त्रिज्या आ जाएगा शून्य। चूंकि त्रिज्या शून्य आ जाएगा तो वृत्त क्या हो जाएगा हमारे पास, बिंदु वृत्त हो जाएगा जिसकी त्रिज्या शून्य है। और यदि शून्य से छोटा हो गया अर्थात मान जो है ऋणात्मक आ जाएगा, मान ऋणात्मक आने से त्रिज्या का मान हमें क्या प्राप्त हो जाएगा, काल्पनिक मान प्राप्त होगा। क्योंकि करनी में ऋणात्मक मान लेंगे तो हमें मान आयोटा के साथ प्राप्त हो जाएगा जो कि काल्पनिक होगा।
या इसे हम अधिकल्पित कहते हैं। तो इस स्थिति में हम ऐसा नहीं कह पाएँगे कि हमारे पास जो वक्र दिया गया है, वह एक वास्तविक वक्र है। क्योंकि यहाँ हमारे पास केंद्र जो है, यह तो वास्तविक होगा, परंतु त्रिज्या काल्पनिक हो जाएगी। तो यहाँ से हम कह नहीं सकेंगे कि हमें कोई वास्तविक वक्र प्राप्त हो रहा है। तो यहाँ से, यहाँ पर वृत्त के लिए हम नहीं कह सकते। इसलिए हम यहाँ पर लिखेंगे, वास्तविक वक्र नहीं है, ऐसा हम लिख सकते हैं। तो इस स्थिति में दोस्तों यहाँ पे हम क्या करेंगे, यहाँ पे जो हमारे पास जो समीकरण दिया गया है तथा जो हमने यहाँ पे व्यापक समीकरण निकाला है, इन दोनों की यदि हम तुलना करें, लिखेंगे समीकरण एक व दो से, और इस प्रकार हम यहाँ पर क्या करेंगे, जी एफ ओ सी का मान निकाल लेंगे। तो यहाँ से व्यापक समीकरण में दो जी एक्स का गुणांक है और एक्स का गुणांक ऋण छः है हमारे दिए गए समीकरण में। दो से भाग देंगे, दो दिया छः आ जाएगा। यहाँ से जी का मान ऋण तीन आ चुका है। वाई का गुणांक देखें तो व्यापक समीकरण में दो एफ है और दिए गए समीकरण में आठ है। दो से भाग देंगे, दो चौका आठ, तो यहाँ से एफ का मान हमारे पास आ जाएगा चार। इसी प्रकार यहाँ हमारे पास अचल राशि सी है और यहाँ अचल राशि पचास है। तो यहाँ से हम देख सकते हैं सी बराबर हमें पचास प्राप्त हो गया। तो इस प्रकार इसलिए यहाँ से जी वर्ग धन एफ वर्ग ऋण सी के लिए हम देखेंगे कि मान धनात्मक, ऋणात्मक या शून्य क्या आता है। बराबर हम लिख पाएँगे जी के लिए ऋण तीन का वर्ग धन एफ के लिए चार का वर्ग ऋण सी के लिए पचास। ऋण तीन का वर्ग मान आ गया नौ धन चार का वर्ग सोलह ऋण पचास। तो इस प्रकार नौ और सोलह पच्चीस ऋण पचास और मान क्या प्राप्त हो रहा है? ऋण पच्चीस। तो इसलिए यहाँ से चूँकि मान ऋण पच्चीस प्राप्त हो गया है, इसलिए यहाँ से जी वर्ग धन एफ वर्ग ऋण सी का मान छोटा हो चुका है शून्य से। यहाँ हम इसे इस प्रकार दर्शा सकते हैं, बराबर ऋण पच्चीस प्राप्त हो चुका है जो कि छोटा है शून्य से। और चूँकि जैसा कि हमने देखा था कि मान यदि छोटा है शून्य से, अर्थात त्रिज्या हमारे काल्पनिक है, इसलिए जो हमारा वक्र है वह वास्तविक नहीं होगा। तो यहाँ से क्या बोला गया था? बोला गया था समीकरण जो हमारे पास है वह एक वृत्त निरूपित करता है। तो यह जो कथन है यह हमारा क्या हो गया? असत्य कथन है। जैसा कि हमें प्रश्न में बोला गया था हमें सत्यता की जांच करनी थी, तो यहाँ से हमने सत्यता की जांच कर ली कि दिया गया कथन असत्य है। उम्मीद है आप लोग के सवाल समझ में आया होगा। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।